Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम Class 7 Hindi के एक Periodic Test 2 के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं और ये क्वेश्चन पेपर केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट्स के लिए है। पेपर को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है। आपका कई बार मैसेज आता है कि ये पेपर केवी टीचर के हैं, बट ये पेपर ना तो केवी टीचर का है ना ही मेरा है। ये पेपर किसी के पर्सनल पेपर्स नहीं हैं। इन पेपर्स को कोई भी अपलोड कर सकता है। आपको जिस टीचर का वीडियो अच्छा लगता है आप उसे देखें, प्लीज़ इस तरह के कमेंट्स ना करें। चलिए पेपर को स्टार्ट करते हैं। खंड का इसमें पहला प्रश्न है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही विकल्पों का चयन कीजिए। चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं। सब जीव जंतु भागकर इधर उधर छिप गए, केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया। निगलने के प्रयास में सांप ने उसका आधा पिछला शरीर मुंह में दबा रखा था। शेष आधा जो बाहर था उससे चींची का स्वर भी इतना तीव्र नहीं निकल सकता था कि किसी को स्पष्ट सुनाई दे सके। नीलकंठ दूर ऊपर झूले में सो रहा था। उसी के चौकन्ने कानों ने उस मंद स्वर की व्यथा पहचानी और वह पूंछ पंख समेटकर सर से एक झटके में नीचे आ गया। संभवतः अपनी सहज चेतना से ही उसने समझ लिया होगा कि सांप के फन पर चोंच मारने से खरगोश भी घायल हो सकता है। उसने सांप को फन के पास पंजों से दबाया और फिर चोंच से इतने प्रहार किए कि वह अधमरा हो गया। पहला प्रश्न पूछा गया है, सभी जीव जंतु भागकर इधर उधर क्यों छिप गए? पहला, लेखिका के डर से, दूसरा नीलकंठ के डर से, तीसरा सांप के डर से और चौथा इनमें से कोई नहीं। पहले वाक्य में देखिए, सब जीव जंतु भागकर इधर उधर छिप गए, केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया, क्योंकि सांप आ गया था, उसके डर से सब छिप गए थे। उत्तर है सांप के डर से। दूसरा प्रश्न है, खरगोश के बच्चे को किसने पकड़ लिया? पहला राधा ने, दूसरा सांप ने, तीसरा नीलकंठ ने और चौथा कबूतर ने। अभी देखा था केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सांप ने। तीसरा प्रश्न पूछा गया है, अपने चौकन्ने कानों से खरगोश के बच्चे के मंद स्वर की व्यथा को किसने पहचानी? पहला नीलकंठ ने, दूसरा कबूतर ने, तीसरा खरगोश ने और चौथा राधा ने। यहाँ पर देखिए, नीलकंठ दूर ऊपर झूले में सो रहा था, उसी के चौकन्ने कानों ने उस मंद स्वर की व्यथा पहचानी। सही उत्तर है नीलकंठ ने। चौथा प्रश्न पूछा गया है, सांप के फन को अपने पंजे में किसने दबाया? राधा ने, कबूतर ने, तोते ने या फिर नीलकंठ ने? यहाँ पर देखिए, उसने सांप को फन के पास पंजों से दबाया और फिर चोट से इतना प्रहार किया कि वह अधमरा हो गया। यहाँ पर उसने का मतलब है नीलकंठ ने। उत्तर है नीलकंठ ने। और गद्यांश का अंतिम प्रश्न है, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का नाम बताइए।
पहला विकल्प है चिड़िया की बच्ची, दूसरा नीलकंठ, तीसरा अपूर्व अनुभव और चौथा हम पंछी उन्मुक्त गगन के। यहाँ पर भी उत्तर नीलकंठ है, ये नीलकंठ पाठ से लिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही विकल्पों का चयन कीजिए। ये काव्यांश भी आपकी पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। काव्यांश इस तरह से, मैं झिझक उठा हुआ बेचैन सा, लाल होकर आंख भी दुखने लगी, मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐठ बेचारी दबे पांव भगी, जब किसी ढप से निकल तिनका गया, तब समझने यो मुझे ताने दिए, ऐठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। काव्यांश में पहला प्रश्न पूछा गया है, उपर्युक्त पद्यांश के पाठ के रचयिता कौन है? पहला प्रयाग शुक्ल, दूसरा भगवती प्रसाद वाजपेयी, तीसरा अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध और अंतिम शिव मंगल सिंह सुमन। पद्यांश पाठ के रचयिता हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। दूसरा प्रश्न है, कवि बेचैन क्यों हो उठा? पहला ऑप्शन आंख में धूल चले जाने के कारण, दूसरा आंख में तिनका चले जाने के कारण, तीसरा आंख में पानी चले जाने के कारण और चौथा आंख में रेत चले जाने के कारण। काव्यांश में तिनके की बात की गई है। कवि इस कविता में ये बताने की कोशिश कर रहा है कि अगर एक तिनका भी आपकी आंख में चला जाए तो आप बेचैन हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं, इसलिए कभी भी किसी चीज़ पर घमंड ना करें। यहाँ पर तिनके की बात की जा रही है। उत्तर है, आंख में तिनका चले जाने के कारण कवि बेचैन हो उठा। तीसरा प्रश्न है, लोगों ने कवि की आंख से तिनका कैसे निकाला? पहला, कपड़े की मूठ से, दूसरा हवा से, तीसरा पानी से और अंतिम इसमें से कोई नहीं। यहाँ पर देखिए, लाल होकर आंख भी दुखने लगी, मूठ देने लोग कपड़े की लगे, इसलिए सही उत्तर है कपड़े की मूठ से लोगों ने कवि की आंख से तिनका निकाला। चौथा प्रश्न है, कवि के मन से कौन बिना कोई आवाज किए कहीं दूर भाग गया? पहला तकलीफ, दूसरा दर्द, तीसरा घृणा और चौथा अहंकार और घमंड। यहाँ पर देखिए, मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐठ बेचारी दबे पांव भगी। यहाँ पर अहंकार और घमंड की बात की जा रही है। सही उत्तर है अहंकार और घमंड। पांचवा प्रश्न है, कवि के घमंड को किसने चकनाचूर कर दिया? पहला बच्चे ने, दूसरा एक नौजवान ने, तीसरा एक तिनके ने और अंतिम एक घास ने। कवि ने कविता इस बात पर लिखी है कि उसकी आंख में एक तिनका चला गया, इसलिए सही उत्तर है एक तिनके ने।
चलिए खंड खा में पूछे गए प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर निर्देशानुसार दीजिए। पहला प्रश्न पूछा गया है, उचित वाक्यांश चुनकर वाक्यों के खाली स्थान में भरिए। यहाँ पर वाक्यांश दिए हुए हैं, छप से, टप से, थर्र से, फुर्र से, सन से। का पर है, शोर होते ही चिड़िया खाली स्थान उड़ी। यहाँ पर हो जाएगा फुर्र से, शोर होते ही चिड़िया फुर्र से उड़ी। आपने सुना भी होगा, जब चिड़िया के उड़ने की बात की जाती है तो इसी तरह से बोला जाता है कि चिड़िया फुर्र से उड़ गई। खा पर है, ठंडी हवा खाली स्थान गुजरी। हवा की आवाज़ को सामान्यतः सनसनाना बोलते हैं, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा सन से, ठंडी हवा सन से गुजरी। गा पर है, मैं ठंड में खाली स्थान कांप गया। जब हम कांपते हैं तो उसे बोलते हैं थरथराना। मैं ठंड में थर से कांप गया। घा पर है, मेढक पानी में खाली स्थान कूद गया। जब कोई चीज़ पानी में गिरती है, जब कोई पानी में कूदता है तो हम बोलते हैं कि वो छपाक से या छप से पानी में कूद गया या गिर गया। यहाँ पर होगा छप से, मेढक पानी में छप से कूद गया। और अंतिम है, नल बंद होने के बाद पानी की एक बूंद खाली स्थान चू गई। जब पानी की बूंदें गिरती हैं तो उसे बोलते हैं टप टपाना और उससे निकलने वाली ध्वनि को टप टप बोलते हैं। इसलिए यहाँ पर होगा टप से, नल बंद होने के बाद भी पानी की एक बूंद टप से चू गई। इस तरह से का वाक्य हो जाएगा, शोर होते ही चिड़िया फुर से उड़ी। खा, ठंडी हवा सन से गुजरी। गा, मैं ठंड में थर से कांप गया। घा, मेढक पानी में छप से कूद गया। और अंतिम, नल बंद होने के बाद पानी की एक बूंद टप से चू गई। खंड खा का दूसरा प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों के संधि विग्रह कीजिए। संधि का मतलब है दो शब्दों को जोड़ करके एक नया शब्द बनाना और संधि विग्रह या विच्छेद का मतलब है कि दो जुड़े हुए शब्दों को अलग करके लिखना। पहला शब्द है सिंहासन। सिंहासन मतलब वो स्थान, वो जगह जहाँ पर राजा या सिंह बैठता है। दूसरा है नीलाभ। नीलाभ का मतलब है आकाश या फिर आकाश की तरह कोई शांत व्यक्ति। सिंहासन का संधि विग्रह हो जाएगा सिंह प्लस आसन और नीलाभ का हो जाएगा नील प्लस आभ, नीलाभ और सिंह प्लस आसन हो जाएगा सिंहासन। आपको संधि विग्रह बताना है इस तरह से और इस तरह से। तीसरा प्रश्न है, संज्ञा और खाली स्थान की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। क्रिया, विशेषण, सर्वनाम या लिंग। यहाँ पर हो जाएगा संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। प्रश्न चार है, खान पान कौन से समास का उदाहरण है? द्विग समास का, कर्मधारय समास का, द्वंद्व समास का या बाहुव्रीहि समास का? दो शब्दों को आपस में जोड़ने के लिए जब इस तरह के चिन्ह का प्रयोग किया जाता है तो इसे योजक चिन्ह कहते हैं। यहाँ पर द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास की ये पहचान है कि दो शब्दों के बीच में इस तरह से योजक चिन्ह लगा होता है। और दूसरी पहचान ये है कि दोनों शब्दों की विशेषता या प्रधानता एक जैसी होती है। यहाँ पर खान पान का मतलब है खान भी और पान भी, दोनों का एक जैसा महत्व है, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर है द्वंद्व समास। खंड खा का अंतिम प्रश्न है, अब तो उत्तर भारत की ढाबा संस्कृति लगभग पूरे देश में फैल चुकी है। रेखांकित शब्द है पुनरुक्ति शब्द, दूसरा विशेषण, तीसरा संज्ञा शब्द या फिर सर्वनाम शब्द। ढाबा आप सभी जानते होंगे, ये किसी स्थान को बता रहा है, इसलिए यहाँ पर होगा संज्ञा। ढाबा एक संज्ञा शब्द है। चलिए खंड गा में दिए हुए प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर प्रश्न आपकी पाठ्य पुस्तक से लिए गए हैं। का प्रश्न है, एक तिनका कविता के माध्यम से हमें क्या संदेश मिलता है? अगर इन प्रश्नों के उत्तर आपके पास पहले से हैं तो आप उन्हें लर्न करें, वो आसानी से आपको लर्न हो जाएंगे। या फिर आप यहाँ से उत्तर देख सकते हैं कि एक तिनका कविता के माध्यम से हमें संदेश मिलता है कि हमें स्वयं पर कभी अभिमान या घमंड नहीं करना चाहिए। घमंड हमारे गुणों को समाप्त कर देता है और हमें जानवर बना देता है, इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने अभिमान या घमंड का त्याग करें। खा पर प्रश्न है, लेखिका को नीलकंठ की कौन सी चेष्टाएं बहुत भली थीं? उत्तर इस प्रकार हो जाएगा, लेखिका को नीलकंठ का गर्दन ऊंची कर देखना, मेघों की सांवली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को मंडलाकार बनाकर नाचना, विशेष भंगिमा के साथ गर्दन नीची कर दाना चुगना और पानी पीना तथा गर्दन टेढ़ी कर शब्द सुनना आदि चेष्टाएं बहुत भाती थीं। गा प्रश्न है, खान पान की मिश्रित संस्कृत से लेखक का क्या मतलब है? अपने घर के उदाहरण देकर इसकी व्याख्या करें। उत्तर आप इस तरह से लिख सकते हैं, यहाँ मिश्रित संस्कृत से लेखक का तात्पर्य विभिन्न प्रांतों व देशों के व्यंजनों के अलग-अलग प्रकारों का मिला-जुला रूप है। उदाहरण के लिए आज एक ही घर में हमें दक्षिण भारतीय, उत्तर भारतीय व विदेशी व्यंजनों का मिश्रित रूप खाने में मिल जाता है, जैसे कभी ब्रेड तो कभी पराठे, कभी सांभर डोसा तो कभी राजमा जैसे व्यंजन। घा प्रश्न है, आंख में तिनका पड़ने के बाद घमंडी की क्या दशा हुई? आंख में तिनका पड़ने के बाद घमंडी की दशा इस प्रकार हुई। घमंडी की आंख में जलन और दर्द होने लगा। उसकी आंख लाल हो गई, वह बेचैन हो गया, वह दर्द से कराह रहा था लेकिन कुछ नहीं कर पा रहा था।
खंड गा में अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर बाल महाभारत कथा के आधारित किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ पर वाक्य सही नहीं लिखा है, ये प्रश्न बाल महाभारत पर आधारित हैं, इनमें से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। का प्रश्न है, अभिमन्यु का विवाह किसके साथ हुआ था? यहाँ पर मैंने उत्तर लिखे हैं, लेकिन आपके टीचर ने आपको जो भी उत्तर लिखाया हो उसे आप लर्न करेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। का का उत्तर है, अभिमन्यु अर्जुन के पुत्र थे। पंद्रह वर्ष की आयु में फाल्गुन मास में उनका विवाह उत्तरा से हुआ था। खा प्रश्न पूछा गया है, पांचाल देश के राजा कौन थे? बाल महाभारत के अनुसार या मुताबिक पांचाल देश के राजा द्रुपद थे, ये द्रौपदी के पिता थे। गा प्रश्न है, युधिष्ठिर के उत्तर से प्रसन्न होकर यक्ष ने क्या कहा? युधिष्ठिर के उत्तर से प्रसन्न होकर यक्ष बोले या कहा, राजन, मैं तुम्हारे मृत भाइयों में से एक को जीवित कर सकता हूँ। तुम जिस किसी को भी चाहो वह जीवित हो जाएगा। अंतिम खंड है खंड घा। यहाँ पर प्रश्न नंबर छः है, किन्हीं एक विषय पर पत्र लिखिए। पहला है, अपने शीत ऋतु अवकाश के बारे में वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए अथवा प्रधानाचार्य को पत्र लिखते हुए बताइए कि विद्यालय में खेल का सामान कम होने के कारण उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। चलिए पहले पत्र को देखते हैं। पत्र में सबसे पहले आप लिखेंगे प्रिय मित्र और मित्र का नाम, उसके बाद दिनांक, इसके बाद आप उसका हाल चाल पूछेंगे, प्रिय मित्र, मित्र का नाम, कैसे हो, मुझे आशा है कि तुम ठीक होगे। मेरी सर्दियों की छुट्टी अभी समाप्त हुई है। यह सर्दी मुझे जीवन भर याद रहेगी क्योंकि मेरे पिता हमें शिमला का हिल स्टेशन ले गए और मैं तुम्हारे साथ शिमला के हिल स्टेशन में अपने परिवार के साथ बिताए शानदार समय को साझा करना चाहता हूँ। मेरे पास वास्तव में एक अच्छा समय था। हम वहाँ सीज़न की पहली बर्फबारी देखने गए थे। यहाँ का मौसम बहुत सुहावना था। तुम होते तो और मज़ा आता। यहाँ का मौसम इतना ठंडा था कि मैंने ऊनी कपड़ों की कई परतों के बावजूद अपने हाथों, यहाँ पे और होना चाहिए, पैरों को महसूस नहीं किया। हम रोज़ाना हॉट स्टीमी कॉफ़ी और स्नैक्स के लिए रिज जाते थे। रिज मतलब ऊंची पहाड़ी, सकरी पहाड़ी। खरीदारी और शॉपिंग के लिए मॉल जाते थे। यह बहुत मज़ेदार था। यह सब इतना अच्छा था कि मुझे घर वापस आने का भी मन नहीं हुआ। हमने कई तस्वीरें भी क्लिक की। जब तुम यहाँ आओगे मैं उन्हें तुमको दिखाऊंगा। छुट्टी के दौरान तुम अपने अनुभव के बारे में मुझे लिखो और अंत में आप लिखेंगे तुम्हारा मित्र और अपना नाम। अथवा में है, प्रधानाचार्य को पत्र लिखते हुए बताइए कि विद्यालय में खेल का सामान कम होने के कारण उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। सबसे पहले आप लिखेंगे श्रीमान प्रधानाचार्य जी, इसके बाद अपने स्कूल का नाम, विषय, खेल का सामान मंगवाने हेतु आवेदन पत्र, फिर महोदय।
अगर महिला है तो यहाँ पर होगा प्रधानाचार्य और यहाँ पर होगा महोदया। सबसे पहले आप लिखेंगे, सविनय निवेदन है कि अब तक हमारे विद्यालय में खेल के सामान की उचित व्यवस्था नहीं है। विद्यालय में बच्चों का सर्वांगीण विकास होना ज़रूरी है या होना चाहिए। पढ़ाई के साथ साथ उनके शारीरिक विकास पर भी ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है, तभी बच्चों का सर्वांगीण विकास संभव है। महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई की व्यवस्था तो उत्तम है, लेकिन खेल के संबंध में यह विद्यालय कमज़ोर है। हमारे विद्यालय में कई विद्यार्थी ऐसे हैं जिनकी पढ़ाई से ज़्यादा रुचि खेल में है। यदि उन्हें उस खेल में उचित प्रशिक्षण दिया जाए तो हमारे विद्यालय का नाम ऊंचा होगा, लेकिन पर्याप्त साधन की उपलब्धता के अभाव में उनका अभ्यास पूर्ण नहीं हो पाता। अतः आपसे अनुरोध है कि कृपया इस पर ध्यान दें और विद्यालय में खेल के सामान की समुचित व्यवस्था कराएं। आपके द्वारा किए गए इस उपकार के लिए हम सदैव आभारी रहेंगे। इसके बाद आज्ञाकारी शिष्य और अपना नाम। प्रश्न नंबर सात, ये प्रश्न पत्र का अंतिम प्रश्न है। निम्नलिखित में से किन्हीं एक विषय पर अनुच्छेद लिखें। पहला मेरा प्रिय खिलाड़ी और दूसरा जल ही जीवन है। पहले मेरा प्रिय खिलाड़ी के बारे में देखते हैं। आपको जो भी खिलाड़ी पसंद है उसके बारे में लिखें। यहाँ पर विराट कोहली के बारे में लिखा हुआ है। विराट कोहली के बारे में लिखने को बहुत कुछ है, आपको जो भी पसंद है वो लिखें, या फिर यहाँ से लिख सकते हैं कि विराट कोहली भारतीय क्रिकेट टीम के सर्वश्रेष्ठ और मेरे प्रिय खिलाड़ी हैं। वह दाएं हाथ के शीर्ष क्रम के बल्लेबाज हैं। कोहली को दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में से एक माना जाता है। वह इंडियन प्रीमियर लीग में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के लिए खेलते हैं। वह युवाओं के पसंदीदा खिलाड़ी हैं और इनके कई कारण भी हैं जो कि निम्नलिखित हैं। विराट कोहली के लिए अनुशासन सिर्फ एक शब्द नहीं है, वह जीवन जीने का एक तरीका है। विराट कोहली का मानना है कि कड़ी मेहनत आपको शीर्ष तक पहुंचा देगी, लेकिन खुद को शीर्ष पर बनाए रखने के लिए आपको अनुशासन की आवश्यकता होती है, अन्यथा आपके प्रतियोगी आपको पीछे छोड़ देंगे। दूसरा विषय है जल ही जीवन है। जल हमारी पहली आवश्यकता है। जल ही जीवन के बारे में भी आप बहुत कुछ लिख सकते हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं जल के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। इसके बिना भूमि, पौधे और पशु पक्षियों का संतुलित जीवन संभव नहीं है। जल का महत्व न केवल मानव जीवन में है, बल्कि यह प्राकृतिक वातावरण के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। समुद्र, नदियाँ, झीलें और बर्फ आदि के रूप में जल के संसाधन हमें जल की आवश्यकताओं को पूरा करने में मदद करते हैं। जल का इस्तेमाल पीने, नहाने, भोजन बनाने, कपड़ा साफ करने आदि दैनिक कार्यों के लिए किया जाता है। जल हमारे जीवन की आधारशिला है। यह हमें ऊर्जा देता है और शरीर की संरचना को बनाए रखता है। ये था पेपर का अंतिम प्रश्न। मेरा सजेशन है कि आपको जो भी पोर्शन कराया गया है उसे बहुत अच्छी तरह से लर्न करें, जिससे अच्छी तरह से नंबर आप गेन कर सकें। This is the end of video. Thanks for watching.